बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम saeed arain है। आप देख रहे हैं मेरा Facebook YouTube channel 11G marketing. आज मैं आपको एक 35-70 का घर है विज़िट कराने आया हूँ। G13 3 में है, इसको हम 10 मरला कहते हैं, ठीक है। ये है 50 फुट रोड के ऊपर घर। 50 फुट रोड का मकसद ये होता है कि आपकी बड़ी खुली गली होती है, इसमें दो गाड़ियाँ बाहर भी खड़ी हो जाती हैं, अंदर भी गाड़ियाँ खड़ी हो जाती हैं। कोई दो चार मेहमान आए हों तो खड़ी करना, गाड़ी खड़ी करना कोई मुश्किल काम नहीं होता। अगर इसकी हम बात करें तो ये छोटा सा लॉन बनाया हुआ है। ये इलेक्ट्रिक मीटर है, 2 मीटर इसमें लग सकते हैं, एक लगा हुआ है, एक और आप लगा सकते हैं। गैस का भी कनेक्शन लगा हुआ है, नीचे से लाइन निकल आई हुई, ऊपर मीटर नहीं लगा अभी, लेकिन ये कुछ दिनों तक मीटर लग जाएगा इसका। मतलब ये घर रहने के लिहाज से बहुत ही आउट क्लास जगह पे है। और sector की अगर G13 की अगर हम बात करें तो G13 में जितनी भी गलियाँ हैं ना वो सारी 50 फुट की होती हैं। बाकी सेक्टरों में कम गलियाँ होती हैं छोटी, लेकिन इसमें 50 फुट। अगर मैं दरवाजे की बात करूँ तो दरवाज़ा ये बहुत सॉलिड दरवाज़ा बना हुआ है। ये लोहे का दरवाज़ा इतना भारी दरवाज़ा है कि मैंने किसी बिल्डर को भी नहीं इतना बड़ा हैवी दरवाज़ा बना के देते हुए। इसका अगर चौड़ाई की बात करें तो कम से कम ये 2 इंच जो है ना ये दरवाजे की मोटाई है। हर लिहाज से दरवाज़ा जो है ना सॉलिड दरवाज़ा लोहे का बनाया गया। अगर मैं कार पार्किंग की बात करूं तो कार पार्किंग के अंदर 2 गाड़ियां बराबर पैरेलल खड़ी हो सकती हैं, एक गाड़ी छोटी वहाँ खड़ी हो सकती है, अंदर 3 गाड़ियां आपकी आराम से खड़ी हो सकती हैं। अगर मैं इसके टैंक की बात करूं तो ये पानी वाला टैंक है जिसमें पानी स्टोर करना होता है। यहाँ पे G13 में पहले पानी का इशू था, अब नहीं है। यहाँ पे वाफर मकदार में पानी आता है, ठीक है ना। और ये दरवाज़ा जो है ये ड्राइंग रूम का लगा हुआ है। ये 2 गेट इसलिए लगाए जाते हैं कि अगर आप इसको पार्टीशन करके तो इसको अलग देना चाहें तो इसको अलग भी दे सकते हैं। आए मैं आपको अंदर से ग्राउंड पोर्शन विजिट कराता हूँ। इस टाइम मैं सिटिंग एरिया में आ चुका हूँ। ये घर का सिटिंग एरिया है। तो ये प्रॉपर सीढ़ी प्रॉपर जगह बनी हुई है LCD की। यहाँ पे LCD tile जो है ना बड़ी खूबसूरत लगाई गई है। ये किचन है, 35-70 का किचन है, बहुत ही बड़ा। यहाँ फ्रिज रखने के लिए जगह बनाई गई है। ये प्रॉपर आपकी फ्रिज आ जाएगी। ये चीज़ें देखें जी, एक एक चीज़ का ख्याल किया गया है। 3 बर्नर वाला चूल्हा है, एयर के लिए लगा हुआ है, जो आपका ऑयल की एयर होती सीधी बाहर जाए। एग्जॉस्ट फैन भी लगा हुआ, बर्तन धोने की जगह भी है। का मैं आपको पहला बेड दिखाने लगा हूँ। पहला बेड है, इसका वॉशरूम है, ये वॉशरूम दिखाएं जी।
इसी तरह ही मैं आपको इसका दूसरा बेड दिखाता हूँ। इस टाइम मैं इसके दूसरे बेड में हूँ। ये इसका दूसरा बेड है। ये पूरा नाप के बनाया गया है कि आपका बेड इसके अंदर आ जाएगा, 4 इंच आगे बेड भी चला जाएगा और ख़ूबसूरती भी है और ऐसे लग रहा है जैसे ये ताज बना हुआ है। इसी तरह इसकी ये मास्टर बेड कहलवाता है। मास्टर बेड में 1 2 3 4 पल्ले वाली अलमारी है जिसमें 2 कपड़े हैंग करने वाली हैं, 2 कपड़े फोल्ड करने वाली हैं। इसी तरह ये इसका वॉशरूम है। अभी मैं इसका आपको ड्राइंग रूम दिखाता हूँ। डाइनिंग और ड्राइंग रूम एक साथ हैं। के लिए ये देखें, बर्तन वगैरह रखने के लिए, हर चीज़ रखने के लिए यहाँ पे रैक भी हैं। एवरीथिंग, छोटी छोटी चीज़ें आप अपनी ज़रूरत की सारी यहाँ समेट सकते हैं। इस टाइम मैं ग्राउंड फ्लोर पे खड़ा हूँ। जैसा मैंने बताया था, ये ग्राउंड फ्लोर का गेट है और ये अपर पोर्शन का गेट है। ये सीढ़ी है सेपरेट, वो गेट आगे बंद हो जाएगा, ये सेपरेट सीढ़ी है। आए मैं आपको ऊपर से विजिट कराता हूँ। इस टाइम मैं फर्स्ट फ्लोर पे पहुंच चुका हूं, अपर पोर्शन पे। अगर मैं बात करूं तो ये सीढ़ी ऊपर जाती है, यहाँ से ऊपर चढ़े, यहाँ से वापस छत पे चले जाएं। और ये आपका जो है यहाँ LCD की जगह है, वहाँ साइड पे सोफे लग जाएंगे, यहाँ LCD लगी होगी। और साथ ही अगर मैं किचन की बात करूँ तो ये किचन है, 35-70 का किचन है, बहुत ही बड़ा। यहाँ फ्रिज रखने के लिए जगह बनाई गई है, ये प्रॉपर आपकी फ्रिज आ जाएगी। ये चीज़ें देखें जी, एक एक चीज़ का ख्याल किया गया है। 3 बर्नर वाला चूल्हा है, एयर के लिए लगा हुआ है, जो आपका ऑयल की एयर होती सीधी बाहर जाए। एग्जॉस्ट फैन भी लगा हुआ, बर्तन धोने की जगह भी है। और ये गेट जो है बाहर जाने के लिए, यहाँ आपका गीज़र भी लगा हुआ है, छोटी सी लॉन्ड्री है आप कपड़े सुखाने के लिए। और ये दिखाएं जी, यहाँ पे ओवन वगैरह आपके प्लग लगे हुए हैं, इलेक्ट्रिक सिस्टम। यहाँ आप अपना ओवन रख सकते हैं जिसमें आपको सारा चीज़ें आप गर्म भी कर सकते हैं, तैयार भी कर सकते हैं। ये बेड है फर्स्ट फ्लोर का, मैं आपको पहला बेड दिखाने लगा हूँ। ये फर्स्ट फ्लोर का पहला बेड है। छोटी छोटी चीज़ें खूबसूरती के लिए की जाती हैं। और ये जो है अपना इसका वॉशरूम है। और ये इसकी अलमारियाँ हैं इस कमरे की, 3 पल्ले वाली अलमारी है, 1 2 3, 2 इस्त्री वाले, एक तय करके रखने वाले। इसी तरह ही मैं आपको इसका दूसरा बेड दिखाता हूँ। ये इसका दूसरा बेड है, फर्स्ट फ्लोर पे अपर पोर्शन पे दूसरे बेड पे हूँ। जैसा मैंने बताया था, ये पूरा नाप के बनाया गया है कि आपका बेड इसके अंदर आ जाएगा, 4 इंच आगे बेड भी चला जाएगा और खूबसूरती भी है और ऐसे लग रहा है जैसे ये ताज बना हुआ है। इसी तरह इसकी ये मास्टर बेड कहलवाता है।
मास्टर बेड में 1 2 3 4 पल्ले वाली अलमारी है, जिसमें 2 कपड़े हैंग करने वाली हैं, 2 कपड़े फोल्ड करने वाली हैं। इसी तरह ये इसका वॉशरूम है। वॉशरूम में कंट्रास्ट टाइल लगी हुई है। अभी मैं इसका आपको ड्राइंग रूम दिखाता हूँ। डाइनिंग और ड्राइंग रूम एक साथ हैं। ये इसका गेट है। ये देखें सारी चीज़ें प्रॉपर डिज़ाइन की गई हैं। ये मार्बल लगाया गया खूबसूरती के लिए। ये देखें बर्तन वगैरह रखने के लिए, हर चीज़ रखने के लिए यहाँ पे रैक भी हैं। एवरीथिंग, छोटी छोटी चीज़ें आप अपनी ज़रूरत की सारी यहाँ समेट सकते हैं। ये ड्राइंग रूम है। अच्छा, ड्राइंग रूम का एक गेट यहाँ से भी है, सीढ़ी से डायरेक्ट आप इस ड्राइंग रूम में इंटर हो सकते हैं। अच्छा, ड्राइंग रूम और गेस्ट बेड का वॉशरूम जो है ना वो कॉमन है। ये कॉमन वॉशरूम का गेट है ये। साथ ही ये वाश बेसिन लगा हुआ और ये गेट जो है ना गेस्ट बेड की तरफ चला जाता है, जिसमें मैं अभी इंटर हो रहा हूँ। अभी इस टाइम हम गेस्ट बेडरूम में इंटर हो चुके हैं। ये बेसिक गेस्ट बेडरूम का दरवाज़ा है, मेन डोर है, लेकिन वॉशरूम से इंटर हुए कि ये कॉमन वॉशरूम है। और छोटी सी अलमारी लगी हुई है। अलमारी देखें कितनी खूबसूरत लगी हुई, कितनी गहराई है अलमारी की। और इसमें आप देखें कपड़े इस्त्री करके रखने के लिए बहुत बड़ी जगह बनाई गई है। नीचे जूते वगैरह रखें, ऊपर भी आप अपनी ज़रूरत की चीज़ें रखें। अपर पोर्शन मैंने सारा विज़िट करा दिया है आपको। अभी मैं आपको छत विज़िट कराने जा रहा हूँ। आए जी छत पे चलें। इस टाइम मैं छत पे पहुँच चुका हूँ। एक हमारे रूम इस साइड पे है, एक हमारे रूम इस साइड पे। छत पे दो बड़े रूम बने हुए। ये सर्वेंट क्वार्टर है जी, विज़िट कराएं सर्वेंट क्वार्टर। छत के ऊपर सर्वेंट क्वार्टर आपको दिखा दिया। ये एक बहुत बड़ा रूम है, इसको आप अपना स्टोर भी बना सकते हैं और इसको आप बेड भी बना सकते हैं, स्टडी रूम भी बना सकते हैं। ये आपकी चॉइस है। अलमारी भी लगी हुई है। ये देखें जी, ये 35-70 की छत है, मरकज़ के बिल्कुल करीब है, चिप्स फ्लोरिंग है ये। इसका एक एक चीज़ का ख्याल रखा गया है। यहाँ पे डिज़ाइन करने वाले जो हैं वो एक एक चीज़ का ख्याल करते हैं। बिल्डर जो है ना बेसिक, क्योंकि वो घर बना बना के उसको 19-20 का सारा वो निकालता है, हर दफ़ा कोई ना कोई गलती जो है वो अपनी दुरुस्त करता है। टैंकी पानी की बनी हुई है, लॉन्ड्री एरिया बना हुआ है, ये प्रॉपर लॉन्ड्री एरिया है। और ये आपका इलेक्ट्रिक बोर्ड लगा हुआ है जहाँ पे आप वॉशिंग मशीन चला सकते हैं। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ें दो बताऊं। मेरे पास F6 से लेके F11 तक, E7 से लेके E11 तक, D12, G8 से लेके तो G14 तक मेरे पास हर तरह के घर मौजूद हैं। मेरे दिए हुए नंबर पर राब्ता करें, राब्ता करके तो मेरे से टाइम शेड्यूल तय करें और मेरे ऑफिस विज़िट करें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।